Hello everyone, once again welcome to my channel. And आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अपनी Novel Pride and Prejudice की समरी की, जो कि हमने लास्ट वीडियो में यूनिट 4 तक कंप्लीट कर ली थी। तो हम बात करते हैं यूनिट 5, इसका फर्स्ट चैप्टर है chapter number 39, that is home coming of Eliza and Jenny. इस चैप्टर में क्या होता है, जो एलिजा और जेनी है वापस अपने घर पहुंच जाते हैं। वो एक इन के बाहर, इन मीन्स के जो एक लॉज टाइप होता है, एक होटल टाइप, वहाँ पे वेट कर रहे होते हैं। वहाँ पे उसकी दो सिस्टर आती हैं, मैरी और किटी, उन्हें ले जाने के लिए। वहाँ पे वो अच्छे से खाना खाते हैं और आपस में बातचीत कर रहे होते हैं। तो किटी एलिजाबेथ को बताती है कि जिस लड़की को विकैम कोर्ट कर रहा था, कोर्टशिप कर रहा था उसके साथ, वो लड़की अपने अंकल के घर चली जाती है लिवरपूल में। तो किटी बोलती है कि बहुत अच्छा हुआ कि जो विकैम था वो बच गया। लेकिन एलिजाबेथ जानती है कि विकैम की असलियत क्या है। तो उसका कहना ये होता है कि जिस लड़की के साथ वो कोर्टशिप कर रहा होता है वो लड़की एक्चुअल में बच गई है, because kitty अब इस बात से अनजान है कि विकैम की असलियत क्या है। ठीक है। And the next chapter is Eliza confess to her sister. Next morning क्या होता है, जेने एलिजाबेथ को सारी सच्चाई बता देती है डार्सी के बारे में, जो भी उसने रोजिंग्स में देखा होता है, जो भी डार्सी ने उसको लेटर दिया होता है, उसके प्रपोजल के बारे में वो सब बता देती है। लेकिन वो बिंगले के बारे में नहीं बताती ताकि एलिजाबेथ को बुरा ना लगे। और वो अपने पेरेंट्स को भी ये बात अभी तक नहीं बताती कि रोजिंग्स में क्या हुआ था, डार्सी ने उसे प्रपोज किया या जो भी था वो सब क्या था, वो उन्हें नहीं बताती ताकि उसके पेरेंट्स को बुरा फील ना हो। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की, that is 41, Lydia goes to Brighton. इस चैप्टर में क्या होता है, जो विकैम होता है वो लाडिया को इनवाइट करता है ब्रिंगटन आने के लिए, कुछ वहाँ पे घूमने फिरने के लिए। तो जो एलिज़ा होती है वो उसे परमिशन नहीं देती, लेकिन जो मिस्टर बैनेट होते हैं, यानी कि एलिज़ा के जो फादर होते हैं, वो उन्हें परमिशन दे देते हैं कि वो वहाँ जा सकती है। लेकिन जो एलिज़ा होती है वो उसके बिल्कुल खिलाफ होती है, क्योंकि वो जानती है कि विकैम एक्चुअल में कैसा लड़का है, वो क्या करना चाहता है। और इसके बाद जब विकैम उनके घर पे आता है तो एलिज़ा विकैम को बताती है कि वो लास्ट 3 वीक से डार्सी और कर्नल फिट्सविलियम के साथ ही वहाँ पे 3 वीक्स उसने उनके साथ स्पेंड किया और वो फिट्सविलियम से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस भी हुई। और उसने ये भी नोटिस किया जो डार्सी है वो काफ़ी चेंज हो गया अपने पर्सनालिटी में, अपने मैनर्स में। इनडायरेक्टली वो ये कहने की कोशिश कर रही थी कि विकैम जो है उसने जो कुछ भी डार्सी के बारे में बोला था वो सब झूठ था।
अब अगला चैप्टर आता है 42, that is Eliza sets out on the amended tour with her aunt. इस चैप्टर में एलिजा जो है वो ये नोटिस करती है कि जो उसके फादर है यानी मिस्टर बैनेट, वो अपनी वाइफ यानी मिसेस बैनेट की बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करते, वो हर वक्त उसका मजाक उड़ाते रहते हैं। और इनफैक्ट जब उन्होंने 5 बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ही लेके उन्हें पाला पोसा है, और जबकि उसके फादर जिन्हें उनकी हेल्प करनी चाहिए गवर्नेस के थ्रू या खुद भी जैसे भी, लेकिन वो लाइब्रेरी में बैठे रहते थे और सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो उसकी मदर ने ली है। तो अब जो बारी होती है वो एलिज़ा की होती है अपनी फैमिली के साथ एक टूर पे जाने की। तो वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो अपनी आंट के साथ यानी मिसेस एंड मिस्टर गार्डनर के साथ एक टूर पे जाएंगी, और वो डिसाइड करते हैं डर्बीशायर जाने की। डर्बीशायर एक प्लेस का नाम है जहाँ पे वो लोग जाते हैं टूर के लिए, जो कि पिम्बरले, जो कि डार्सी का एस्टेट होता है, उसी के पास होती है। पहले एलिज़ा को काफ़ी ऑकवर्ड सा फील होता है कि वो वहाँ पे कैसे जाएगी, बट आफ्टर वो जाने के लिए रेडी हो जाती है। This chapter number 43, that is Eliza crosses Darcy's path again. जो एलिज़ा होती है वो पिम्बरले एस्टेट यानी डार्सी के एस्टेट पहुंच चुकी होती है और वहाँ पे वो एक हाउसकीपर से मिलती है जो कि विकैम के बारे में बताती है कि विकैम जो है वो लेट मिस्टर स्टीवर्ड का बेटा होता है और वो आर्मी में जाने के बाद और भी ज़्यादा वाइल्ड हो जाता है, बेकार हो जाता है नेचर से। और जो मिस्टर डार्सी हैं वो बहुत ही अच्छे लैंडलॉर्ड हैं और वो काफ़ी तारीफ़ करती है डार्सी की एलिज़ाबेथ से। उतनी देर में वहाँ पे डार्सी आता है और वो एलिज़ाबेथ को ग्रीट करता है और सामने से वो भी उसे ग्रीट करती है, उसकी फैमिली के हालचाल के बारे में पूछता है। तो आपस में वो बातचीत करते हैं और वो उससे ये भी पूछता है कि तुम यहाँ पे किसके साथ आई हो, तो वो उसे बताती है कि वो यहाँ पे अपने अंकल और आंट यानी मिस्टर एंड मिसेस गार्डनर के साथ आई है घूमने के लिए टूर पे। एंड then उसके बाद वो उसे फिशिंग के लिए, उनकी फैमिली को फिशिंग के लिए इनवाइट करता है कि वो उसके पॉन्ड में आके साथ में फिशिंग करेंगे। बेसिकली वो ये चाहता है कि वो अपनी जो सिस्टर होती है, डार्सी की जो सिस्टर होती है जॉर्जियाना, उसको एलिज़ा से इंट्रोड्यूस कराना चाहता है। और एलिज़ा ये नोटिस करती है कि जो भी विकैम ने डार्सी के बारे में बताया था वो बिल्कुल उससे अपोजिट है और बहुत ही अच्छा इंसान है। नेक्स्ट चैप्टर हमारा आता है 44, एलिज़ा मेट्स जॉर्जियाना। अब नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है, जो डार्सी, जॉर्जियाना और मिस्टर बिंगले हैं वो गार्डनर्स और एलिज़ा को डिनर के लिए इनवाइट करते हैं।
लेकिन एलिज़ा काफ़ी नर्वस फील कर रही होती है, तो Mr Gardiner and Mrs Gardiner को पता चल जाता है कि जो डार्सी है वो एलिज़ा से प्यार करता है। वो लोग साथ में डिनर करते हैं। जो जॉर्जियाना है वो बहुत ही स्वीट होती है और वो वापस घर पे आते हैं डर्बीशायर अपने, और जो एलिज़ा है वो सारी रात डार्सी के बारे में सोच रही होती है। और नेक्स्ट मॉर्निंग वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो जॉर्जियाना को लंच के ब्रेकफास्ट के लिए इनवाइट करेंगे। नेक्स्ट चैप्टर आता है 45, Miss Bingley's jealousies rekindled. जब एलिज़ा नेक्स्ट मॉर्निंग डार्सी के स्टेट पिम्बरले में जाती है तो वहाँ पे वो कैरोलिन बिंगले यानी बिंगले की सिस्टर से मिलती है, जो कि ऑलरेडी एलिज़ा से काफ़ी जेलस फील करती है और वो उसे इग्नोर अवॉइड करने की कोशिश करती है। लेकिन जैसे ही डार्सी वहाँ पे आता है वो बहुत ही पोलाइट वे में एलिज़ाबेथ से बात करती है और एलिज़ा भी उसे पोलाइटली आंसर करती है। लेकिन डार्सी के जाते ही वो फिर से उसकी रैगिंग करना, उसे कुछ गलत सलत बोलना शुरू कर देती है। लेकिन जॉर्जियाना उसे इसमें ज्वाइन नहीं करती, वो एक अच्छी स्वीट गर्ल होती है। और डार्सी को ये भी लगता है कि एलिज़ा जो है वो one of the most attractive girl है जिसे वो जानता है। अब नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारा 46, लाडियाज इलोपमेंट विद विकैम। अब एलिज़ा को जेनी की तरफ से दो लेटर्स मिलते हैं जिसमें ये लिखा होता है कि जो लाडिया है वो विकैम के साथ भाग गई है स्कॉटलैंड, जहाँ पे वो विदाउट परमिशन इजीली मैरिज कर सकते हैं। और सेकंड लेटर में जेनी ने ये लिखा होता है कि वो हो सकता है कि वो स्कॉटलैंड ना जाके वो लोग लंदन गए हैं, जहाँ पे विकैम पूरी कोशिश करेगा कि वो उसे यूज़ करे, उसे प्रॉमिस करे कि वो उससे मैरिज करेगा। लेकिन जेनी और एलिज़ा को ये पता होता है कि वो ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला, उसे सिर्फ यूज़ करना चाहता है और बाद में उससे धोखा देगा, डिसीव करेगा उसे और उसके साथ शादी नहीं करेगा। एलिज़ा बहुत परेशान हो जाती है, वो ये बात डार्सी से डिस्कस करती है क्योंकि वो जानता है कि डार्सी इसकी प्रॉब्लम समझ सकता है और वो कोई ना कोई सॉल्यूशन उसे दे सकता है। और ये जो बात होती है बैनेट फैमिली के काफ़ी शेमफुल बात होती है कि एलिज़ा की अगर लाडिया के साथ ऐसा होता है तो कोई भी दूसरा रिस्पेक्टफुल इंसान उससे शादी नहीं करेगा। नेक्स्ट हमारा आता है chapter number 47, that is Lydia still untraced. इस चैप्टर में क्या होता है, जो एलिज़ा होती है वो जानती है कि जो विकैम है वो लाडिया से कभी भी शादी नहीं करने वाला क्योंकि वो रिच नहीं है, उसके पास पैसा नहीं है।
और इधर जो मिसेस बैनेट होती हैं उन्हें इस न्यूज़ की वजह से फिट्स आने शुरू हो जाते हैं, दौरे पड़ने शुरू हो जाते हैं। मिस्टर बैनेट प्रॉमिस करते हैं कि वो ज़रूर लाडिया को ढूंढेंगे। और मिस्टर एंड मिसेस गार्डनर की तरफ से उन्हें एक लेटर मिलता है जिसमें उन्होंने लिखा होता है कि अगर लाडिया लंदन में है तो वो उसे ढूंढने में उनकी पूरी हेल्प करेंगे। अब अगला चैप्टर आता है 48, that is Mister Bennet comes home with no news of Lydia. इसमें क्या होता है, इस चैप्टर में सारे जो होते हैं विकैम के अगेंस्ट होते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि वो गलत करने वाला है। और इस चैप्टर में पूरे लेटर्स के थ्रू बात की जाती है। मिस्टर गार्डनर बोलते हैं कि जो विकैम है वो उसे ज़रूर ढूंढेंगे। और मिस्टर बैनेट ये रियलाइज़ करते हैं कि उन्होंने लाडिया को भेज के और लाडिया को विकैम के साथ ब्रिंगटन भेज के कितनी बड़ी गलती की है। और एक लेटर उन्हें कॉलिंस की तरफ से आता है, मिस्टर कॉलिंस की तरफ से, कि वो बहुत खुश हैं कि उन्होंने एलिजाबेथ के साथ शादी नहीं की, लेकिन डार्सी की तरफ से उन्हें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता। Next chapter is 49, that is Lydia traced in London. इस चैप्टर में क्या होता है, जो लाडिया होती है वो उन्हें मिल जाती है, ये गुड न्यूज़ होती है। लेकिन साथ ही साथ एक बैड न्यूज़ ये भी होती है कि लाडिया और विकैम उन्हें मिल तो गए हैं but they are not married yet, उन्होंने भी शादी नहीं की है। और जो मिस्टर बैनेट हैं अब उन्हें विकैम को ब्राइब करना पड़ेगा, उसे घूस खिलानी होगी ताकि वो लाडिया से शादी कर ले। लेकिन मिस्टर बैनेट ने कभी भी इतने पैसे सेव नहीं किए होते कि वो उसे दे सके। तो जो मिस्टर गार्डनर हैं वो विकैम को ब्राइब करते हैं, उसे पैसे खिलाते हैं ताकि वो लाडिया से शादी कर ले। वो ऑलमोस्ट 10,000 पाउंड्स उन्हें उसे विकैम को देते हैं ताकि वो लाडिया से शादी कर ले। और ये वाकई में एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है। और वो लोग खुश हो जाते हैं कि मिसेस बैनेट खुश हो जाती है कि उसकी जो बेटी लाडी है वो अब शादी करने वाली है और मिस्टर गार्डिनर उसे पैसे दे रहे हैं। इस यूनिट का लास्ट चैप्टर आता है हमारा, Mister Gardiner fixes up Lydia's wedding. Mister Bennet जो हैं उन्होंने कभी भी पैसे सेव नहीं किए होते क्योंकि उन्हें लगता है कि जब उनका बेटा बड़ा होगा तो वो उनकी सारी प्रॉपर्टी, सारे स्टेट को इनहेरिट कर लेगा। लेकिन उनके पास लगातार बेटियां ही होती हैं, उन्हें बेटा नहीं होता। और अभी काफ़ी देर हो चुकी है कि वो अपनी बेटियों के लिए पैसा सेव करें। तो जो मिस्टर गार्डनर है, जैसे कि मैंने बताया, वो विकैम को ब्राइब करते हैं लाडिया से मैरिज करने के लिए। मिसेस बैनेट इस बात से काफ़ी खुश होती हैं, लेकिन जो मिस्टर बैनेट होते हैं वो बहुत ही गुस्से में होते हैं। इवन वो लाडिया के पीछे, यानी लाडिया की वेडिंग के लिए, उसके क्लोथ्स के लिए एक रुपया भी नहीं देना चाहते, ना नहीं चाहते वो कि कोई भी पैसे उसके ऊपर खर्च किए जाए, और इवन वो कपल से मिलने के लिए यानी लाडिया और विकैम से मिलने तक के लिए मना कर देते हैं। और वो लोग अपना रेजिमेंट छोड़ के उन्हीं के घर के पास शिफ्ट होने वाले होते हैं। बट बैनेट सिस्टर्स जो होती हैं वो जैसे तैसे करके अपने फादर को मनाती हैं कि वो लोग एक बार चल के लाडिया और विकैम से मिले। तो गाइस जब हम बात करते हैं हमारे लास्ट यूनिट की, that is unit 6 chapter number 51, Lydia with Wickham visits her parents. इस चैप्टर में जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, जो लाडिया है वो विकैम के साथ अपने पेरेंट्स के घर आती है और वहाँ पे वो लोग इतना नॉर्मली एक्ट करते हैं जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं है। और वहाँ पे वो डार्सी को देख के बहुत ही शॉक्ड हो जाते हैं कि डार्सी उसके घर पे क्या कर रहा है। और एलिज़ा अपनी आंट को यानी मिसेस गार्डिनर को एक लेटर लिखती है अकाउंट के बारे में पूछते हुए, यानी जो भी मनी उन्होंने विकैम को दिया है उसके बारे में पूछने के लिए। नेक्स्ट आता है how Darcy had played good Samaritan. इस चैप्टर में पूरा डार्सी का रोल बताया गया है कि कैसे उसने विकैम को कन्विंस किया लाडिया से मैरिज करने के लिए। जो मिसेस गार्डनर हैं वो एलिज़ा को बताती हैं कि जब वो एलिज़ा लंदन से वापस अपने घर आ गई थी तो डार्सी वहाँ पर आया था और उसने लाडिया को समझाने की बहुत कोशिश की कि वो विकैम से शादी ना करे, लेकिन लाडिया ने मना कर दिया। और विकैम उससे शादी करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था क्योंकि वो रिच होना चाहता था और लाडिया के पास मनी नहीं थे, वो रिच नहीं थी। तो उसके बाद डार्सी ने क्या किया, जितने भी डेप्ट्स थे विकैम के ऊपर, जितने भी कर्जे थे उसके गैम्बलिंग के, वो सारे उसने चुकाए और साथ ही साथ उसे एक्स्ट्रा पैसे दिए, उसे ब्राइब किया कि ताकि वो लाडिया से शादी कर ले। जब एलिज़ा को ये सारी बातें पता चली तो वो डार्सी की काफ़ी ग्रेटफुल रहती है, काफ़ी थैंकफुल होती है डार्सी से। और एक वॉक के लिए वो चली जाती है और विकैम बाहर उसे जाके मिलता है और ये जानने की कोशिश करता है कि उसे विकैम के बारे में क्या पता है। वो सारी बातें उसे बता देती है और उसे बोलती है कि वो यहाँ से जा सकता है। इसी यूनिट का हमारा नेक्स्ट चैप्टर आता है, that is 53, Bingley return to Netherland. जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, जो बिंगले फैमिली होती है वो डार्सी के साथ वापस नीदरफील्ड आ जाती है। और जो मिसेस बैनेट है वो मिस्टर बैनेट को यानी अपने हस्बैंड को बोलती हैं कि वो जाएं और मिस्टर बिंगले से बातचीत करें। उनके आने की 3 दिन बाद वो वहाँ पे जाते हैं और उनसे मिलते हैं, बातचीत करते हैं। तो मिसेस बैनेट एज़ यूजुअल अपनी एम्बैरेसिंग बातें शुरू कर देती है लाडी और विकैम के मैरिज के बारे में। तो उन्हें काफ़ी वो एम्बैरेसिंग सा फील होता है। और जब वो लोग जा रहे होते हैं तो मिस्टर बैनेट जो हैं वो उन्हें डिनर के लिए इनवाइट करके जाते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है 54, the hopeful behaviour of Bingley. इस चैप्टर में क्या होता है, जब एलिज़ा अपने घर पे मॉपिंग कर रही होती है, पोछा लगा रही होती है, तब वो एक रेजोल्यूशन लेती है कि वो डार्सी के बारे में नहीं सोचेगी, लेकिन ऐसा सिर्फ वो 5 मिनट तक कर पाती है। उसके बाद फिर से वो उसके बारे में सोचने लगती है। और उसके थोड़ी देर बाद जब बिंगले और उसकी फैमिली डिनर के लिए आते हैं तो ये साफ दिखाई दे रहा होता है कि जो बिंगले हैं वो जेनी के बारे में पूछता है, उसे बातचीत करता है। और जो वो डार्सी हैं वो मिसेस बैनेट के साथ बैठते हैं डिनर के लिए, और एलिज़ा मिस्टर डार्सी से कुछ बात करने की कोशिश करती है लेकिन वो बात नहीं कर पाती। नेक्स्ट चैप्टर आता है chapter number 55, that is Bingley proposes to Jane. अब आफ्टर सम डेज जब वो लोग डिनर के लिए जा चुके होते हैं, वो कुछ दिन बाद फिर से बैनेट फैमिली के घर पे आते हैं और जो मिसेस बैनेट हैं वो देख के काफ़ी खुश हो जाती है कि जो मिस्टर बिंगले हैं वो जेनी को प्रपोज करने वाले हैं। और उसी के नेक्स्ट डे, नेक्स्ट मॉर्निंग वो जो बिंगले होते हैं वो जेनी को प्रपोज कर देते हैं, जिसकी वजह से पूरी फैमिली बहुत ही खुश हो जाती है। Next chapter is 56, Lady Catherine comes to Longbourn to scold Eliza. इस चैप्टर में जो लेडी कैथरीन है वो एक सरप्राइज़ देती है लॉन्गबर्न में आके मिसेस बैनेट के घर पे, और वो एलिज़ा को डांटती हैं कि उसे डार्सी के साथ एंगेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो अपनी बेटी की एंगेजमेंट, अपनी बेटी की शादी वो डार्सी से कराना चाहती है। लेकिन एलिज़ा बोलती है कि उसने अभी तक डार्सी के साथ एंगेजमेंट नहीं की है और वो वहाँ से चली जाती है, जिस पर लेडी कैथरीन ये टिप्पणी करती है कि जो एलिज़ाबेथ है वो बहुत ही अनग्रेटफुल है। जब वो कॉलिंस के घर आई थी हंसफोर्ड एस्टेट, तब उसने कितने अच्छे से उसकी खातिरदारी की थी, लेकिन जो एलिज़ा है वो बहुत ही अनग्रेटफुल है। नेक्स्ट चैप्टर आता है 57, that is Mister Collins interposes on his patron's behalf. इस चैप्टर में क्या होता है कि जो एलिज़ा है वो ये जान के बहुत हैरान हो जाती है कि लेडी कैथरीन को उसके और डार्सी के बारे में कैसे पता चला। लेकिन जैसे उसके फादर को ये पता चलता है कि डार्सी और एलिज़ा एक साथ हैं, तो वो एलिज़ा को कॉन्ग्रेचुलेट करना शुरू कर देता है, उसे कॉन्ग्रेचुलेट करता है। और मिस्टर कॉलिंस की तरफ से उन्हें 2 लेटर्स रिसीव होते हैं, जिसमें पहले लेटर में ये लिखा होता है कि वो जेने और बिंगले के लिए उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करता है, लेकिन दूसरे लेटर में वो ये नाराज़गी जाहिर करते हुए लेटर लिखता है कि जो लेडी कैथरीन है वो डार्सी और एलिज़ाबेथ के रिलेशन से बिल्कुल भी खुश नहीं है। इस बात पर जब एलिज़ा को पता चलता है तो वो हंसना शुरू कर देती है, और क्योंकि जो उसके फादर है वो उन्हें पता था कि जो एलिज़ा और डार्सी एक दूसरे से नफ़रत करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है।
और एलिज़ा इस बात पे हंसती है और थोड़ा शाय फील करती है। नेक्स्ट चैप्टर आता है 58, Lady Catherine helps in breaking the barrier. इस चैप्टर में क्या होता है, जो डार्सी है वो लंदन से वापस आता है और मिस्टर बिंगले के साथ वो मिसेस बैनेट के घर जाता है। जेने, एलिजाबेथ, जेने, मिस्टर बिंगले और डार्सी और एलिजाबेथ एक साथ वॉक पर जाते हैं और जो एलिज़ा होती है वो डार्सी को thanks बोलने की कोशिश करती है अपनी फैमिली के बिहाफ पर। उसे thank बोलती है कि लाडिया के केस में लाडिया से विकैम की शादी कराने में उसने कितनी उसकी हेल्प की है और वो कहता है कि उसने जो कुछ भी किया उसके लिए किया और अब वो ये जानना चाहता है कि क्या एलिज़ा भी उससे प्यार करती है या नहीं। एलिज़ा एक्सेप्ट कर लेती है कि हाँ वो भी उससे प्यार करती है और लेडी कैथरीन उसे ये बताती है। अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर आता है 59, that is Darcy is accepted. इस चैप्टर में क्या होता है, इवनिंग की बात होती है, जो भी बैनेट फैमिली और बिंगले सारे एक साथ होते हैं और जो जेने है वो एलिज़ा है वो जेने को बताती है डार्सी के रोल के बारे में कि कैसे उसने लाडिया की मैरिज में हेल्प की है। और नेक्स्ट मॉर्निंग वो लोग क्या करते हैं, जेने और मिस्टर बिंगले प्लान करते हैं कि वो एलिज़ा और डार्सी को एक साथ वॉक पे भेजेंगे। डार्सी जाके मिस्टर बैनेट से बात करता है अपनी और एलिज़ा की एंगेजमेंट के लिए और दूसरी तरफ जो एलिज़ा है वो अपनी मदर से बात करती है, उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करती है कि वो उसकी एंगेजमेंट के लिए, डार्सी के साथ उसके एंगेजमेंट के लिए मान जाए। और जो मिसेस बैनेट हैं वो राज़ी हो जाती है उनके एंगेजमेंट के लिए और वो जो एलिज़ा है वो अपने फादर को बताती हैं डार्सी के रोल के बारे में कि कैसे उसने उनकी हेल्प की थी लाडिया की मैरिज विकैम से कराने के लिए। अब नेक्स्ट चैप्टर आता है Eliza and Darcy's right to their aunts. इस चैप्टर में क्या होता है, जब एलिज़ा और डार्सी वॉक के लिए जाते हैं तो एलिज़ा शाइनेस छोड़ देती है और वो डार्सी के साथ फ्लर्ट करना शुरू करती है और उसे पूछती है कि कैसे वो उसके प्यार में पड़ जाता है। तब वो उसे बताता है कि उसने कभी भी बाकी लड़कियों की तरह उसके साथ बटरिंग नहीं की, वो बहुत ही जो बोलती है स्ट्रेट फॉरवर्ड उससे बोलती है। और मिस्टर बैनेट जो है वो भी काफ़ी इंजॉय करते हैं इस चीज़ को कि अब एलिज़ाबेथ जो है वो डार्सी से शादी करने वाली है। और वो मिसेस मिस्टर कॉलिंस को एक लेटर लिखते हैं कि जो एलिज़ा है और मिस्टर डार्सी हैं वो लोग अब शादी करने वाले हैं। अब इस नॉवल का हमारा लास्ट चैप्टर आता है finally, that is wedding bells. इस चैप्टर में पूरी स्टोरी जो है वो कंक्लूड कर देते हैं कि लास्ट में क्या होता है। मिसेस बैनेट जैसे पहले होती है वो वैसे ही रहती है, उनके बिहेवियर में कोई ख़ास परिवर्तन नहीं आता। एलिज़ा और डार्सी जो है वो अपने एस्टेट में रह रहे होते हैं पेम्बरले उनकी मैरिज के बाद, और जो मिस्टर बिंगले होते हैं वो जेनी के साथ डार्सी के एस्टेट के पास में एक घर ले लेते हैं। और जो किटी होती है वो बार बार एलिज़ाबेथ और जेनी के घर जाती है उनसे मिलने के लिए, लेकिन वो जो मिस्टर बैनेट होते हैं उसके फादर, वो उसे लाडिया से मिलने के लिए मना करते हैं और उनसे दूर रहने के लिए कहते हैं। तो दूसरी तरफ जो लाडिया होती है वो एलिज़ा को फ़ोन करती है कि जब भी वो फ्री हो तो वो उनके पास कुछ पैसे भेज दें, और एलिज़ा ऐसा ही करती है, वो पैसे भेज देती है और मिस्टर डार्सी विकैम को उसके करियर में हेल्प करते हैं। इधर ही जो मैरी होती है वो एक बुकिश गर्ल होती है, तो वो उतना चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होती। लेडी कैथरीन और जो कैरोलिन होती है वो अपना ग्रजेस ख़त्म कर देते हैं उनकी तरफ और वो भी घुल मिल जाते हैं उनके साथ, उनकी तरह अच्छे से बिहेव करते हैं। और गार्डनर्स जो हैं वो हमेशा ही welcome किए जाते हैं उनके घर पे, क्योंकि उन्होंने काफ़ी हेल्प की थी उनकी एलिज़ाबेथ और डार्सी को क्लोज़ लाने में, और साथ ही साथ लाडिया के केस में भी काफ़ी हेल्प की थी। और इसी तरह इस नॉवल का जो है एंड हो जाता है, समाप्त हो जाती है। सो गाइज़, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नॉवल अच्छी लगी होगी, और इसी के साथ ये वीडियो भी आज हम यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। तो वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें।